Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर Competitive Exams आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 11 जून 2022। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, किसे हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एशिया एवं प्रशांत विभाग के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Option A Kamal Mathur, option B Krishna Srinivasan, option C Rakesh Kumar Gupta, option D Hemant Kumar. देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की प्रबंध निदेशक क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने हाल ही में भारतीय अर्थशास्त्री कृष्णा श्रीनिवासन को एशिया और प्रशांत विभाग का नया निदेशक नियुक्त किया है। वो 22 जून को अपना पदभार संभालेंगे। आईएमएफ की घोषणा के अनुसार श्री श्रीनिवासन चांगयांग री का स्थान लेंगे। उन्होंने साल 1994 में आर्थिक कार्यक्रम के जरिए अपना करियर शुरू किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी कृष्णा श्रीनिवासन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ACB 14400 app launch किया है? Option A Punjab, option B Tamil Nadu, option C Andhra Pradesh, option D Jharkhand. देखिए, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने ACB 14400 app launch किया। इस ऐप को एंटी करप्शन ब्यूरो यानी एसीबी ने डेवलप किया है। इस ऐप को लोगों के लिए राज्य के अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतें दर्ज करने के लिए अनुकूलित किया गया है। इस ऐप का उद्देश्य अदालत के समक्ष पेश करने के लिए फुल प्रूफ सबूत सुनिश्चित करना भी है। एक टोल फ्री नंबर है 14400, इसके माध्यम से शिकायत दर्ज की जा सकती है। यानी कि आपका एंटी करप्शन ब्यूरो प्लस ये टोल फ्री नंबर मिला के जो है ये आपका ऐप का नाम रखा गया है ACB 14400। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन सी होगा आपका आंध्र प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, संयुक्त राष्ट्र ने किस देश को 4 महीने की अवधि में लगभग 48 मिलियन डॉलर की मानवीय सहायता प्रदान करने की योजना बनाई है? Option A Nepal, option B Pakistan, option C रूस, ऑप्शन डी श्रीलंका। देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने श्रीलंका को 4 महीने की अवधि में लगभग 48 मिलियन डॉलर की मानवीय सहायता प्रदान करने की योजना बनाई है। श्रीलंका को अगले 6 महीनों के लिए देश को बचाए रखने के लिए 6 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है, जिसमें कहा गया है कि दैनिक जीवन सुनिश्चित करने के लिए 5 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है। श्रीलंका लगभग दिवालिया हो चुका है, जिसमें अपने विदेशी ऋणों का पुनर्भुगतान निलंबित कर दिया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी श्रीलंका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, ग्लोबल एसडीजी पायनियर के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय निम्न में से कौन बन गए हैं? Option A Pramod Kumar Tripathi, option B Ramakrishna Mukkavilli, option C Anmol Tripathi, option D Vishal Shukla.
देखिए, रामकृष्ण मुकाविल्ली संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट द्वारा मान्यता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। दुनिया में पहली बार किसी भारतीय को संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट द्वारा जल प्रबंधन के लिए वैश्विक सतत विकास लक्ष्य पायनियर नामित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट ने 10 नए एसडीजी पायनियर्स को नामित किया है, जो कॉर्पोरेट लीडर हैं, जो मानवाधिकार, पर्यावरण, श्रम और भ्रष्टाचार विरोधी संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट 10 सिद्धांतों को लागू करके सतत विकास लक्ष्यों को आगे बढ़ाने में उत्कृष्ट है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी, रामकृष्ण मुक्कावल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस बैंक पर 27 लाख रुपए से ज्यादा का जुर्माना लगाया है? Option A Dena bank, option B Bharatiya state bank, option C Punjab bank, option D Punjab and Sind bank. देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने पंजाब एवं सिंध बैंक पर 27 लाख रुपए से ज्यादा का जुर्माना लगाया है। आरबीआई के मुताबिक बैंक ने नियमों का उल्लंघन किया था। आरबीआई के मुताबिक पंजाब एवं सिंध बैंक ने बाहरी बेंचमार्क आधारित कर्ज पर जारी कुछ निर्देशों का पालन नहीं किया था और इसी कारण से जो है पंजाब एवं सिंध बैंक पर जो है 27 लाख का जुर्माना लगाया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी पंजाब एवं सिंध बैंक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, महाराष्ट्र राज्य वन्यजीव बोर्ड ने हाल ही में वन्यजीव संरक्षण आंदोलन और पर्यावरण संरक्षण आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए 12 नए संरक्षण भंडार और कितने वन्यजीव अभ्यारण्यों को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन डी आठ, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी नौ। देखिए, महाराष्ट्र राज्य वन्यजीव बोर्ड ने हाल ही में वन्यजीव संरक्षण आंदोलन और पर्यावरण संरक्षण आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए 12 नए संरक्षण भंडार भंडार और तीन वन्यजीव अभ्यारण्यों को मंजूरी दी है। इन संरक्षण क्षेत्रों का क्षेत्रफल लगभग ग्यारह सॉरी एक हजार वर्ग किलोमीटर होगा। इसमें जो है आपका 692.74 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र संरक्षण भंडार के लिए होगा, जबकि 303 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र वन्यजीव अभ्यारण्यों के लिए होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, फिच रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष के लिए आर्थिक वृद्धि के अनुमान को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? Option A 6.8 percent, option B 5.8 percent, option C 7.8 percent, option D 4.8 percent. देखिए, फिच रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष के लिए आर्थिक वृद्धि के अनुमान को घटाकर 7.8 परसेंट कर दिया है। इससे पहले आर्थिक विकास की गति जो है वो 8.5 परसेंट रहने की उम्मीद जताई गई थी। वैश्विक जीन्स कीमतों में तेजी के कारण महंगाई बढ़ने के चलते ये कटौती की गई है। फिच ने अपने बयान में कहा कि प्रतिस्पर्धियों की तुलना में भारत का मजबूत medium term growth outlook rating के लिए एक प्रमुख सहायक कारण है और ये क्रेडिट मैट्रिक्स के क्रमिक सुधार को बनाए रखेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी होगा 7.8 परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 9 जून 2022 को किस देश को 12 हाई स्पीड तटरक्षक नौकाएं सौंपी? ऑप्शन ए चीन, ऑप्शन बी वियतनाम, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी नेपाल। देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 9 जून 2022 को वियतनाम को 12 हाई स्पीड तटरक्षक नौकाएं सौंपी। इन नौकाओं का निर्माण भारत द्वारा वियतनाम को दी गई 100 मिलियन डॉलर की ऋण सहायता के तहत किया गया है। गौरतलब है कि इनमें से पहली पांच नौकाओं का निर्माण भारत में किया गया था, जबकि शेष सात नौकाओं को वियतनाम में ही बनाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी वियतनाम। देखिए, कभी भी कोई क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व करते होंगे ना तो आप कोशिश करिएगा एग्जाम में एलिमिनेट करने का कोशिश करिएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं चीन को हम लोग नौका नौका कुछ अवेलेबल नहीं करा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी उसके पास बहुत सारे हैं। रसिया भी इसमें एलिमिनेट हो जाता है क्योंकि रसिया को भी हम लोग नहीं दे सकते हैं। नेपाल जो है वो लैंडलॉक कंट्री है तो इसको नौकाओं का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो आपका बचा कौन, फिर वियतनाम ही बचता है ऐसे में। तो इसे कुछ एलिमिनेट करके भी कुछ क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, खाद्य सुरक्षा के कितने मापदंडों पर राज्यों के प्रदर्शन को मापने के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का चौथा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया है? ऑप्शन ए पांच, ऑप्शन बी छह, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी आठ। देखिए, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने खाद्य सुरक्षा के पांच मापदंडों पर राज्यों के प्रदर्शन को मापने के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का चौथा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया है। राज्य खाद्य सूचकांक सुरक्षा सूचकांक की शुरुआत जो है वो वर्ष 2018-19 में देश में खाद्य सुरक्षा पारिस्थितिकी तंत्र में प्रतिस्पर्धी सकारात्मक बदलाव लाने के उद्देश्य से की गई थी। खाद्य सुरक्षा के पांच महत्वपूर्ण मापदंडों पर राज्य के प्रदर्शन को मापने के लिए फसाई द्वारा यह सूचकांक विकसित किया गया है। इसमें आपका मापदंडों में मानव संसाधन और संस्थागत डेटा, अनुपालन अनुपालन, खाद्य प्रशिक्षण, बुनियादी ढांचा और निगरानी, प्रशिक्षण एवं क्षमता निर्माण तथा उपभोक्ता अधिकारिता शामिल है। सूचकांक एक गतिशील मात्रात्मक और गुणात्मक बेंचमार्किंग मॉडल है जो सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में खाद्य सुरक्षा के मूल्यांकन के उद्देश्य हेतु ढांचा प्रदान करता है। वर्ष 2018-19 के लिए पहला राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 7 जून 2019 को पहली बार विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस पर घोषित किया गया था। बात करें इस साल के बारे में तो राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु शीर्ष पर है और उसके बाद आपका गुजरात और महाराष्ट्र का स्थान है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए पांच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और पांच ये आपको कौन से मापदंड है ये ध्यान रखना होगा। मानव संसाधन और संस्थागत डेटा, अनुपालन, खाद्य प्रशिक्षण, बुनियादी ढांचा और निगरानी, चौथा है आपका प्रशिक्षण और पांचवा क्षमता निर्माण तथा उपभोक्ता अधिकारिता शामिल है। ये सारे पांच, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, कजाकिस्तान में बोलेट तुर्लिगानोव कप कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा देश बारहवें बारह पदक जीतकर दूसरे स्थान पर रहा? Option A Iran, option B Bharat, option C चीन, ऑप्शन डी अमेरिका। देखिए कजाकिस्तान में वोलाट तुर्खनाव को सॉरी तुर्लिखानोव कप कुश्ती प्रतियोगिता में भारत जो है बारह पदक जीतकर दूसरे स्थान पर रहा है। इसमें कुल छह स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और पांच कांस्य पदक शामिल है। भारत के छह स्वर्ण पदक पदकों में से पांच पदक जो है सिर्फ महिला प्रतिभागियों ने ही अपने नाम किए हैं। चौदह पदकों के साथ जो है ईरान पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है और दूसरे पे आपका बारह पदक के साथ भारत है। बोलाट तुर्लिगानोव कुश्ती जो है वो प्रतियोगिता का आयोजन कजाकिस्तान के अल्माटी में दो से पांच जून तक किया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी भारत। भारत दूसरे पे और ईरान जो है वो पहले स्थान पर है। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching, have a nice day, take care.